आज हम सिखेंगे तूबी के फूचर टेंस के जो फॉर्म्स है वो एसर्टिव नेगेटिव इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव नेगेटिव में हम कैसे यूज करते हैं तो उसके बारे में डीटिव में सीखें उससे पहले में आज फिर से आपको याद करवा दू कि अब तक हमने क्या सीखा है हमने सीखा है तूबी का फॉर्म प्रिजन्टेंस में एसर्टिव नेगेटिव इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव नेगेटिव में पास्टेंस के फॉर्म, एसर्टिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, नेगेटिव में कैसे हम सेंटेंज बनाते हैं, तुबी के फॉर्म का उपयोग कैसे किया जाता है अगर आपको मालूब नहीं, आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं and then you come to this video as well to learn proper English thank you आज हम स्टार्ट करते हैं हमारा नया टॉपिक to be in future tense with assertive, negative, introvertive and introvertive negative sentences okay तो आज का हमारा टॉपिक है to be in future tense for assertive sentence अब तुभी की बात करते हैं हम लोग तो तुभी के future tense के form कौन कौन से थे याद करो जरा याद आ रहा है मैंने हमारे दूसरे lecture में है मैंने दूसरा वीडियो है उसके अंदर मैंने उसका उल्ले किया है उसको बताया है तुभी के future tense के forms है will be and shall be अब ये shall be and will be का use करके हमें to be को use करना है अलग अलग set dances में formation बनाने के लिए तो ये हमारा होगा अब एस पर रूटीन टीचिंग आपके सामने टू टाइट्स की बात करेंगे हम फर्स पर्सन, सेकंड पर्सन and थर्ड पर्सन याद करो जो भी प्रोडाउं से वो आई है, सामने वी है सेकंड में यू है यहाँ पे भी यू है यहाँ पे आता है he, she, it और यहाँ होता है दिलल फो दे थर्ड पर्सन के लिए अब इसका formation हम जब याद करते हैं कि to be के future tense, ascertained sentence को बनाने के लिए shall be या whenby में से किसको कहां रखना है तो इतना याद रखो कि जो first person है first person है, वो first person में ही सिर्व shall be का use किया जाता है I shall be full stop we shall be you will be you will be he see it will be and they will be इसका में कर या हुआ कि only and only in first person singular and plural in both shall be used and will be is used in second person and third person in singular and in plural form now what about the translation in Hindi Hindi में क्या होगा I shall be मैं होगा या मैं होगा हम होगे तुम होगे तुम होगे आप होगे वो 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 वे होगे and वे सब होगे अब क्या होगे वो सब हम सेंटेंस में बोलेंगे लेकिन इससे पहले फिर से यार्ट करें दू आपको क्या करना है जो नाइन नंबर का फॉर्मेशन है उसको बायार करना है I shall be, we shall be, you will be, you will be, his seat will be, they will be I shall be, we shall be, you will be, you will be, his seat will be, they will be इतना फास्ट इसका मतलब जब मैं I का यूस करूंगा तो अपने आप मेरे मुझे शेल भी निकलना चाहिए और वो टुबिका फॉर्मेशन लिए शेल के साथ भी होना जरूरी है इसके साथ में अगर मैं सेंटेंज बनाता हूँ कि मैं आने वाले कल में कल सुबह मैं दिल्ली में होंगा यानि आई शेल बी इन डेली टुमोरो मॉर्निंग टुमोरो एक ऐसा वर्ड है जो फ्यूचर को दरसाता है इसके अंदर फ्यूचर पार्ट दिखाने वाले सभी टाइम के जो वर्ड उसका यूज़ करेंगे इसका मतलब टुमोरो दे नेक्स्ट डे नेक्स्ट अफ्टर ये सब वर्ड जहां पर उप्योब में लेते हैं वहां मान लेना कि वो फ्यूचर की बात करते हैं तो आई शेल भी मैं होंगा हम होंगे तुम होंगे आप होंगे वो होंगे वे होंगे वे सब होंगे कौन होगा कहां होगा क्या होगा after one year listen to me carefully after one year you will be a very good lecturer like me after one year you will be तुम एक साल के बाद एक अच्छा अध्यापक होगे तो ये जो sentence बनाते हैं वो होता है तुभी का assertive form assertive form में हम लोग positive बात करते हैं तो आज आप लोगों को हमने क्या सिखाया formation no.9 में assertive sentence के to be के future tense की बात की हमने singular form और plural form में will be and shall be कैसे use किया जाता है जन्दी से इसको by heart करो and quickly go on my next video for to be in future tense in negative sentence thank you